Hello everyone, you are most welcome on my YouTube channel. My name is Luxmi Shanker. आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं image optimization. So image optimization की ज़रूरत क्यों पड़ती है और क्यों करना चाहिए? ImageOptimization एक्चुअली में जैसे कि हम लोग गूगल पे जाकर कोई भी search डालते हैं तो उस search का इम्प्रेशंस आते हैं। लाइक यदि हम लोग कोई भी चीज़ search डालते हैं वेब पेजेस से रिलेटेड तो उससे रिलेटेड कोई इम्प्रेशंस आते हैं और इम्प्रेशन जब आते हैं तो उस पर कोई क्लिक करता है तो उस पर धीरे धीरे जब क्लिक करता है, मतलब जैसे जैसे क्लिक करता है और उसका सी टी आर रेट बढ़ता जाता है तो आपके पेजेस के रैंक होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। ऐसे ही हम लोग जब images की बात करते हैं तो images के थ्रू भी ट्रैफिक आती है, तो उसको हम लोग अभी देख लेते हैं कि कैसे ImageOptimization क्यों करना चाहिए और कैसे मतलब images के search से हमारे website पे ट्रैफिक आती है। तो उसके लिए मैंने एक website ओपन किया है, मतलब जस्ट मैंने search कर लिया यहाँ पर दिल्ली। अभी ये क्या करता है, सारी चीज़ें दिखाता है, मतलब मैंने ये वेब पेज से रिलेटेड सर्चेज दिखाता है। आप images पे क्लिक करके देखोगे तो आपको images पे इससे रिलेटेड जो भी आपने वहाँ पर टेक्स्ट डाला है उससे रिलेटेड images दिखा देता है। अब इस images, किसी भी इमेज, सपोज दैट इस इमेज पे आप यहाँ पर जाओ तो आप देखोगे कि ये यहाँ पर विजिट कर देता है और इस पे क्लिक करते हैं तो उसके website पे चले जाते हैं। तो यूज़र क्या होता है, कोई भी सर्चर जो होता है वो जब यहाँ पर आता है, क्लिक करता है, कोई इमेज उसको अच्छा लगता है तो वो क्या करता है, इस इमेज पे क्लिक करता है और विजिट करके उस website पे जाता है। तो इस तरीके से आप देखोगे कि कोई भी यूज़र जब क्लिक करके जाएगा तो उसका इम्प्रेशंस आएगा और इम्प्रेशन जब आएगा तो सी टी आर रेट इम्प्रेशन से जब क्लिक करेगा तो सी टी आर रेट बढ़ता है। इसको आपको प्रूफ देखना है तो ऐसे भी देख सकते हैं। मैं गूगल कंसोल अभी ओपन कर लिया हूँ और गूगल कंसोल में आप जब ओपन करते हैं तो यहाँ पर वेब का दिखा रहा होता है कि मतलब वेब का आपका डेटा पूरा दिखा रहा होता है कि इतने इम्प्रेशंस आए हुए हैं, इतने क्लिक्स आए हैं और इतने एवरेज पोजीशन है, ये सी टी आर रेट है। यहाँ पर जाकर आप images को सिलेक्ट कर लीजिए और अप्लाई पे क्लिक कर दीजिए। ये आपका इमेज का इम्प्रेशन, सी टी आर और सारा डेटा यहाँ पर दिखा देता है। यहाँ पर आप देखो, ये बस मैंने ऐसे ही एक website ले लिया है एग्जाम्पल के लिए और इसमें आप देखोगे तो यहाँ पर 30 टोटल इम्प्रेशंस आए हुए हैं, बट इसका पोजीशन बहुत लो है, मतलब 135 है, तो ये कहीं फोर्थ फिफ्थ पेजेस पे आता होगा, इसलिए इसका सी टी आर नहीं है। इस पर क्लिक थ्रू रेशियो नहीं दिखा रहा है क्योंकि इस पर कोई क्लिक नहीं किया है।
बट आपको प्रूफ के लिए, मतलब समझने के लिए मैं यहाँ पे दिखा दिया कि आप देख रहे हो कि यहाँ पे आपको गूगल कंसोल से आपको डेटा भी देखने को मिल जाता है और ये प्रूफ करता है कि images के थ्रू भी आपके website पे ट्रैफिक आती है और बहुत अच्छे ट्रैफिक आती है। अब हम लोग देख लेते हैं ImageOptimization के टिप्स, मतलब क्या-क्या टिप्स होते हैं, क्या आपको करना चाहिए जिससे कि आपकी website या आपके images जब रैंक करेंगे तो आपकी website भी आपके website के पेजेस रैंक करते हैं। तो first point is provide context. What is meaning of provide context? Context means जो आप इमेज डाल रहे हो उसी से रिलेटेड, यानी जो आपने वेब पेज बनाया है तो वेब पेज जिस टॉपिक्स पे बनाया है उसी से रिलेटेड पेजेस, अ, images होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो भी आप इमेज डाल रहे हैं वो इररेलेवेंट images हो, तो वो आपके वेब पेज के रैंकिंग में या वहाँ पर यूज़र का एक्सपीरियंस खराब होता है। तो ये आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए। Next one is optimize image file names. यहाँ पे मैं फाइल के नेम की बात कर रहा हूँ, यहाँ कैप्शन या AltText इन सब की बात नहीं हो रही। फाइल का नेम, यानी जब कोई भी फाइल होती है तो कैसे आप कोई ऐसे भी सेव कर देता है इमेज ज़ीरो ज़ीरो वन करके, ये गलत फॉर्मेट होता है। इस तरीके से फाइल नहीं सेव होनी चाहिए। फाइल जब भी आप सेव करने जाते हो तो उसका सपोज दैट आपने चॉकलेट की फाइल डाली हुई तो chocolate, chocolate dot P N G या जे पी ई जी जो भी आपने डाला है वो उस नाम से सेव करना चाहिए, न कि ज़ीरो ज़ीरो वन या ज़ीरो ज़ीरो टू ऐसे नाम से सेव नहीं करना चाहिए। Next one is alt text. Alt text एक इम्पॉर्टेंट एट्रीब्यूट होता है images के लिए। हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि AltText आप एक descriptive AltText प्रोवाइड कर रहे हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए कि अब जैसे कि यहाँ पर आप देख लो, एक एग्जाम्पल भी दे रहे हैं कि यहाँ पर सिंपली चॉकलेट लिख दिया है। चॉकलेट को आपको डिफाइन करना चाहिए, मतलब जो जितना descriptive होगा उतना ही अच्छा होता है। यानी यहाँ पे dark chocolate coffee flavoured bar, इससे क्या होगा कि एक डिस्क्रिप्शन मिलता है गूगल के क्रॉलर को या इससे रिलेटेड टेक्स्ट, मतलब आपको ये टेक्स्ट में लिखने का यही बेनिफिट होता है कि गूगल के क्रॉलर को या जो विजुअली साउंड नहीं होते हैं उनके लिए बेनिफिट करता है कि वो इस इमेज को समझने में हेल्प करता है। इसको आपको देखना है तो मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ कि कैसे यदि वर्डप्रेस की आपकी website है, सपोज दैट ए वर्डप्रेस का मैंने एक website है उस पर मैंने एक एग्जांपल ले रखा है, दो चीज़ों का यहाँ पे ध्यान रखना चाहिए। आप यहाँ पर जाओगे तो एक तो यहाँ पे AltText ये देख रहे हो आप, यहाँ पे AltText आपको देना होता है। दूसरा कैप्शन, कैप्शन मेक श्योर कि कैप्शन भी आप मेंशन करें। कैप्शन के लिए ये जब आ जाता है ऑप्शन तो यहाँ पर आपको अलग-अलग ऑप्शन आते हैं, आप यहाँ पर क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पे ऐड कैप्शन का आ जाता है। तो यहाँ पर आप कैप्शन, कैप्शन क्या होता है एक्चुअली में यूज़र को विजिबल होता है, बट AltText जो, AltText जो होता है वो यूज़र को विजिबल नहीं होता है। ये मेनली जो गूगल का बॉट आता है उसको हेल्प करता है रिकग्नाइज करने में इस इमेज को। दूसरा जो लोग विजुअली साउंड नहीं होते उनके लिए बेनिफिशियल होता है। तो आपको ये दोनों चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए कि AltText एंड कैप्शन दोनों आप मेंशन कर रहे हैं। So caption, include caption and alt text दोनों चीज़ हो गया। Next one is choose the right format. Right format means आपके पास क्या होता है, जेपीईजी फॉर्मेट में होते हैं images, पीएनजी, जीआईएफ, इन सब के फॉर्मेट में images होते हैं। पीएनजी का जो फॉर्मेट होता है नो डाउट बहुत अच्छा होता है, क्वालिटी वाइज बहुत सही होता है, ट्रांसपेरेंट होता है, बट इट इज़ एडवाइजेबल कि ऑलवेज यूज जेपीईजी। क्यों? क्योंकि पीएनजी जो होता है वो आ, इसकी साइज हमेशा ज़्यादा होती है, तो जेपीईजी को यूज़ करना चाहिए, क्योंकि जेपीईजी को जब आप कंप्रेस भी करते हो तो इसकी क्वालिटी ज़्यादा नहीं हो, मतलब गिरती है, बट पीएनजी और सबकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा गिर जाती है और वो हैवी फाइल्स होते हैं। आपको इंश्योर करना चाहिए कि जो आपकी फाइल हो हंड्रेड के बी से कम हो या हंड्रेड के बी के अराउंड हो, इससे ज़्यादा रिकमेंडेड नहीं है। तो ये आपको ध्यान रखना चाहिए जब आप कंप्रेस कर रहे हो, कोई भी कंप्रेसर यूज़ करो, बहुत सारे टूल्स अवेलेबल हैं, किसी भी कंप्रेस के थ्रू, कंप्रेसर टूल्स के थ्रू आप अपने images फाइल को कंप्रेस कर सकते हैं और जेपीईजी फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हैं। Next one is add images to your site map. हर एक, जैसे हम लोग वेब पेज बनाते हैं तो वेब पेजेस के भी यूआरएल होते हैं, सिमिलरली images के भी यूआरएल्स होते हैं। और हम लोग वेब पेज का साइट मैप बनाते हैं, मीन्स एक एक्सएमएल फाइल होती है, उसमें हम लोग क्या करते हैं सारे यूआरएल मतलब रख देते हैं। वहाँ से क्या होता है, क्रॉलर को बहुत हेल्प मिलता है कि आपकी वेबसाइट पे कौन-कौन से पेजेज हैं, क्या प्लेस है, किससे रिलेटेड। तो ये सारी इंफॉर्मेशन images के केस में भी ध्यान रखना चाहिए कि images के भी जो यूआरएल होते हैं उनको भी साइट मैप में एक्सएमएल फाइल में ऐड करना चाहिए। इससे गूगल के बॉट को बहुत हेल्प मिलता है और आ, आपके वेबसाइट को इंडेक्स होने में हेल्प होता है। कंप्रेस योर इमेज, आप हमेशा अपने इमेज फाइल को कंप्रेस करना चाहिए। अब जैसे इसमें वर्डप्रेस का स्मश वर्डप्रेस प्लगइन है, ये बहुत फेमस प्लगइन है, इसको आप यूज़ कर सकते हैं या दूसरे भी प्लगइन्स को यूज़ कर करके आप अपने images को कंप्रेस कर सकते हैं। एक चीज़ और यहाँ पर साइट मैप में मैं बताना चाह रहा था कि वर्डप्रेस का प्लगइन होता है that is Yoast plugin. So जो योस्ट प्लगइन होता है वो ऑटोमेटिकली साइट मैप क्रिएट कर देता है, तो वहाँ पर आपको कोई इशू नहीं है। बट ये ध्यान रखना चाहिए कि आप यदि कस्टम फाइल बना रहे हैं या वर्डप्रेस आप, आपके images का साइट मैप ऐड नहीं किया है तो ये आपको ऐड करना चाहिए। इमेज प्लेसमेंट, इमेज प्लेसमेंट का मतलब होता है कि आपका इमेज मतलब सही जगह पे यूज़ होना चाहिए, उसका प्लेसमेंट भी सही जगह होना ज़रूरी है। ऐसा ना हो कि अब जैसे यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर एक छोटा सा इमेज है और यहाँ पे इतना बड़ा, इतना ज़्यादा टेक्स्ट हो, तो ये ऐसा भी रिकमेंडेड नहीं है। एक लॉजिकल मतलब इमेज होना चाहिए, उसकी साइज होनी चाहिए और उसके बगल में टेक्स्ट होना चाहिए। तो इसका ध्यान, इमेज प्लेसमेंट का ध्यान आपको रखना चाहिए कि कितनी बड़ी रखनी है, उसके अराउंड कौन कौन से क्या टेक्स्ट आप राइट कर सक कर रहे हैं और उसको कहाँ पे रखना चाहिए। Do not put text on images, ये बहुत ध्यान रखने वाली बात है। बहुत लोग क्या करते हैं कि इमेज के ऊपर बहुत सारे टेक्स्ट पुट कर देते हैं, उससे रिलेटेड, और सोचते हैं कि रैंक हो जाएगा। ऐसा नहीं है, ये UserExperience से भी बहुत बुरा होता है और गूगल भी इसको रिकमेंड नहीं करता है। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, मैंने यहाँ पर अटैच किया, इससे आप समझ सकते हैं, देख सकते हैं कि यहाँ पर वेबसाइट ओनर ने यहाँ पर इमेज के ऊपर टेक्स्ट यहाँ पर राइट कर दिया जो कि रिकमेंडेड नहीं है। आप यहाँ पर आप देखोगे कि यहाँ पर इस इमेज के ऊपर कोई भी टेक्स्ट नहीं रिटर्न है, उसके साइड में यहाँ पर टेक्स्ट रिटर्न है और यही रिकमेंडेड है। तो ये ध्यान रखना चाहिए आप। नेक्स्ट वन इज आपका इमेज हो वो रिस्पॉन्सिव होना चाहिए। What does it mean by responsive? Responsive का मतलब जैसे आपका इमेज और डेस्कटॉप पे भी ओपन होगा, मोबाइल पे भी ओपन होगा, टैबलेट पे भी ओपन होगा। तो ये ध्यान रखना चाहिए कि आपका इमेज किस डिवाइस पे ओपन हो रहा है, तो वो आपको पहले चेक करना चाहिए, टेस्ट करना चाहिए और उसी के अकॉर्डिंग आप उसके साइज को डिफाइन करना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि मतलब डेस्कटॉप पे तो सही ओपन हो रहा है, लेकिन जैसे ही आप टैबलेट या मोबाइल पे ओपन करने जाते हैं या मोबाइल पे यूज़र व्यू करता है तो उसका कुछ पार्ट कट रहा है, किसी कॉर्नर से कट रहा है, कहीं पे कट रहा है, तो ये चीज़ आपको चेक करना होता है। यदि आपकी वर्डप्रेस की फाइल वेबसाइट है तो उसमें अब जो लेटेस्ट वर्जन आ गए हैं उसमें ऑटोमेटिकली वो कर देता है, वो रिस्पॉन्सिव होते हैं, उसमें कुछ आपको करने की जरूरत नहीं होती है। बट आपका यदि कस्टम कोडेड है या आपको ऐसे मतलब कोड रिटर्न website आपने बनाया है तो इस तरीके से IMG source code, source set और ये आपको डिफाइन करना होता है वहाँ पर आपके images का विड्थ एंड विड्थ, हाइट और ये सारी चीज़ें आपको डिफाइन करना। Next one is good stable descriptive URLs. यहाँ पर आप एक एग्जाम्पल के थ्रू समझ सकते हैं कि यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल दिया हुआ है। अब यहाँ पर देखो आप एक ऐसे फाइल का, ऐसे यूआरएल का नाम, मतलब D S C zero one one three eight dot P N G या ऐसे मेंशन किया हुआ है, ये बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है। आपका जो यूआरएल होना चाहिए वो जिससे रिलेटेड इमेज है, लाइक यहाँ पर फ्लावर क्लिप आर्ट है तो उससे प्लांट फ्लावर क्लिप आर्ट, तो उससे रिलेटेड आपको यूआरएल नेम देना चाहिए। आ, कुछ उससे मीनिंग निकालना चाहिए, मीनिंगफुल होना चाहिए, ऐसे नहीं दे देना चाहिए। Next one is use VectorImages whenever needed. VectorImages actually में क्या होता है, जब आप जेपीईजी images यूज़ करते हैं तो कहीं कहीं पर जब उसको बड़ा करते हैं, इनलार्ज करते हैं, तो उसके पिक्सल्स बहुत ज़्यादा फट जाते हैं, तो मतलब देखने में उतने सही नहीं लगते हैं। तो आप वहाँ पर एस वी जी images को यूज़ कर सकते हैं, बट ये हर जगह यूज़ नहीं करने होता है, मतलब कहीं लोगों में या और कहीं ऐसी जगह यूज़ करना है तो वहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं, बट ये हर जगह रिकमेंडेड नहीं है। सबसे ज़्यादा आप अपने website पे जेपीईजी format को ही यूज़ करना चाहिए। सो आई होप आपको आज ImageOptimization के सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे कि हमें किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए और कैसे इमेज को ऑप्टिमाइज़ करना चाहिए। तो thank you, thanks for watching.